नमस्कार। पैदल चलने के फ़ायदे, पैदल चलने के तो बहुत फ़ायदे हैं। पैदल चलने से हमारा रक्त संचार, ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से रहता है, डाइजेशन अच्छा रहता है, कब्ज़ की समस्या नहीं रहती, शुगर की समस्या नहीं होती है और हम हमेशा जवान बने रहते हैं। चेहरे पे ओज बना हुआ रहता है, जो भी खाते हैं जल्दी पच जाता है, दिल की बीमारी नहीं होती है, कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता है हमारा, बीपी की समस्या नहीं रहती है और हमारी उम्र ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ती है। हमारा ब्रेन जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है ना, वैसे वैसे श्रिंक होने लग जाता है, सिकुड़ता है। तो अगर हम ज़्यादा पैदल चलते हैं तो हमारा ब्रेन की जो सिकुड़ने की समस्या है वो बड़ी धीमी गति हो जाती है, जिससे लंबे समय तक हम कुछ भी बढ़ती उम्र में भी याद रख सकते हैं। जिससे हमें सबसे बड़ी बात देखिए, ब्रेन ठीक काम करता है, आंखों की रोशनी अच्छी रहती है, दिल हमारा बिल्कुल स्वस्थ रहता है, फेफड़े स्ट्रोंग रहते हैं, इम्यून सिस्टम बढ़ा हुआ रहता है, आंतड़ियाँ ठीक काम करती है, लीवर हमारा अच्छे से काम करता है, गुर्दे हमारे बहुत अच्छे काम करते हैं, शरीर का नर्वस सिस्टम अच्छा काम करता है, मांसपेशियाँ हमारी मजबूत बनी रहती है और हमारे जोड़ों में जो अस्थि मज्जा बनाता है वो अच्छे से बनता रहता है, जिसे लुब्रिकेशन कहते हैं। लुब्रिकेशन क्या होने से हमारा जो घुटने वगैरह जो जॉइंट है हमेशा ठीक रहते हैं। तो देखिए, कब्ज़ के जो समस्या होती है बैठक से, टेंशन से, तो पैदल चलने से ये समस्या भी दूर हो जाती है। मतलब कितने सारे फ़ायदे हैं पैदल चलने के। इसीलिए मैं आपको कहूँगा कि दिन में कम से कम रोज़ाना आधा घंटा पैदा पैदल चलना बहुत ज़रूरी है। कई जने गिनती के कदम गिनते हैं तो वो ठीक है, आपकी अपनी जगह एक अलग ही सोच विचारधारा है, लेकिन मैं आपको कहना चाहूँगा पूरे दिन में आप चाहे 10-10 मिनट दिन में 3 बार पैदल चलें, मगर चले ज़रूर। आधा घंटा कम से कम हर व्यक्ति को पैदल ज़रूर चलना चाहिए, जिससे वो पूरी तरह से स्वस्थ रह सके। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।